गुद्वार्ण इक्सुडट्ट आज भूंपढ़ेंगे क्लास 12 का विशयर्ण आपका हिंदी और आज हम लोग पढ़ने वाले नापने गौर्ण आपको क्या करना है आपको इस पार्ट का सारांश मतलब जो रेखने के बारे में हमने आपको बताया आपको पूरे पार्ट का सारांश जो इनको लिखना था और मुझे भेज रहा था के बाद एक हम से लिखा और मुझे भीजा तो इस पार्ट का सारांश जरूर लिखना है तो हम आज पीस पार्ट का सारांश जरूर लिखना है तो विशें हम पड़ रहे हैं आपका हिंदी और आपके बात तो जिसका नाम में गौरा ठीक अब बात करें कि इस पार्ट का पार्ट मीज़ें हैं उसमें चार्ट सब्सक्राइब और चौथा आपका व्याकरण ठीक तो यहां पर हम जो आज पार्ट पढ़ने वादी है उस पार्ट का नाम है गौरा जो भी सब्सक्राइब से लिया दिया रहे है कि इसलिया है यहां पर लिखा हुआ है कौन सी विधा है यह प्रस्ट एक्जाम में जरूर आता है कि दिया गया पार्ट या गौरण अमंद्लु कार्ट है वह कौन सी विधा है अब यहां की जब भी हम कोई लेख पढ़ते हैं तो वह लेख का एक प्रकार होता है कवीटा होगी कहानी होगी रेखा जितन होगा निव गवड़ नावाट जो है वो कौन से विधार है तो आप्れてं प्रस्ट है कि यह और दृघ्ष पहलेग़ा है कि और डा प्रस्ट कानाम का के बिसक्ता है जिनका नाम है मामा देवी वर्मा तो यहां के आप देख रहे हैं इस इतने जीजों में आपके तीन प्रश्म बना दिये यहीं एक्जामेट जाकते हैं जो हमीं जोते हैं कि यह प्रश्म कहां से आगया आप कैसे बन कि आप आपका तो हमें जो आपका प्रश्म बना देखें की जो आपके बना रहा रहें होगा वह इसका नाती ने जिये गए यह पीछ पीछ में से घ्यक्त करने हैं तो आगे पढ़ते हैं यहां पर देख रहे हैं आपको तीन चीज़ों का बहुत ज्यान रखना है पहरी जीज़ों कि आपके पार्ट के शब्दत आपको लिखने हैं तो कि आपको पार्ट को सब्सक्राइब कर क्या लिखना है उसका सारांस लिखें कम से कम एक से जेड़ में बता लिए आपको बहुत चोटा सब्सक्राइब पार्ट का सब्सक्राइब कर लिखना है तो हमें क्या करता है उनका जीवन परिचे लिखना है लिखना है इस और फार्ट करना है तो आप्सक्राइब करना है अब हम इस पार्ट करना है और महादेवी वर्मा के बताना साय रही है पाट के माद्रम से लेख के माद्रम से हैं पनावा यहां पर महादेवी वर्मा गौरा गौर्वा अंद्धार है कि महादेगी वर्मा की जो बहन है वो एक गाय लेकर आती है गाय देखने में बहुत ही सुन्दर होती है एक गाय वर्मा की लंभी पूछ बड़े सीन है सुन्दर जाली आंखें तो बहुत प्रश्च भी आतका है एक्नाम में की गौरा की सुन्दरता का बढ़ना की जीजिए आपको बता होना तरहिए तो ठीज की यहां बताया कि आगे पड़ते हैं इस पतेट थे और देखने में पहुत सुन्दर वह सुन्दर भाइय वह सुन्दर ने वह गाहिए वह सुन्दर ने जान कर दो तो हमें क्या बता है क्या नाम होता है कि जब गाय बहुत देने लगती है उसका बच्रा होता है गाय बहुत देती है तो जो जो बहुत है नाम को बहुत देते हैं जानवर भी होता है पी खाते है घर में रहने लगते हैं तो तो जो भूत वाला होता है वह जलन वहांनष के अदर आजाती है कि अगर ऐसा ही चलता रहा कि तो यहां पर गायék UK कि अचर लेखा जाता है जिए जैना समय किसी के पास नहीं है तो तुम क्या करोगा रखा जाता है कुझे और और जोगे जिसको देना है तो वो कुछ सोचता है कि मैं क्या करूं है कि गाय को बीवार हो जाए मर जाए मतलब दूज ना दे और यहां ते खुलब गाय चली जाए मतलब मेरा काम जो फिर से शुरू हो जाए तो गाय को फिला तो गाय को फिला तो गाय की बात कर रहें तो यह एक जाना है जो पागों करते हैं जाम है कि तुआ मैं कर लों क्या निगलती चपा तो इसको फेली परतिख तो तो ओट है ऑफ से लाई थी खाना नीघाय की अगले में उसके समस्या। नजस्वी जुप गई थी तो गाय थी खाना बंचकर दिया को भी पंचक ग्रिए भी पकली हों और पो डॉप्स लिए जादों पवह वह से गाय जिए क्यों पीमार में इसकी नजस नजस रखें। तो दॉक्टर जब आया कि इस गाय के गले में कुछ फस या जब चैक की आगे तो पता चाहिए कि गले में क्या है स्वी जो की उसे खाना खाना जे लिए है ना तो चैंसे लिए उसको बार बार तो इससे शमचना आगे गए दिने भीमार कड़ती गई खाना पीना बन रो गया लुक्तना बैट तो उसने भीमार कंजोर हो गई डॉक्तर में कहा गया कि सेव का एपल जूस पिलाओ हो सकता उसकी वज़े से जो हट गया हुई लेकिन ऐसा नहीं हुआ भीरे भीरे गाय कंजोर होती गई और आफनी में जांगी मर्दों तो यहां में महा देवी वर्मा ने माता के समान मांते हैं और वहीं देश मेरने आफ लोग हैती है जो थोड़ी जलन की भावना में के दूरह ही तो कोई दोश नहीं था तो क्या कि अपनी जलन की भावना में उसकी क्या लिए जाने दोंग जी आपको इसने आपकी कामानी आप बढर की मंदों से जो किसे 1 बता प्रणित आपको इस तरफ यहां प्रणित इस तरफ यहां मारा जाता है मात जाता है तो इस तरफ से उन्हों करना है जो कि आपको आज भी भेजना है पाट का सारांस आपको आज भी लिखकर मुझे भेजना है क्लियर आप इसे नोट कर दीजिए और याख कीजिए इसको प्रक्षा में हम इस पाट के प्रशुत्र को हल करें